इन चीजों को, इन आवश्यकताओं को पूर्ति करने का जो नाम होगा वो हमारी विदेश नीति से आता है। अब कहेंगे ठीक है सर, foreign policy है, विदेश नीति है, और इससे भारत वो जरूरतें अपनी पूरी कर सकता है, क्योंकि भारत अपनी अभी खुद की जरूरतें पूरी करने में सक्षम नहीं है। साथ ही साथ अगर हमने कुछ बना भी लिया, मान लीजिए भारत आज हथियार बनाने लगा, तो अब उसको बेचना भी तो पड़ेगा, तो उसके लिए भी हमें बाजार चाहिए। तो ये कौन बाजार तय करेगी? हमारी foreign policy. हम किन देशों के साथ जाकर जुड़ते हैं, किन देशों के साथ अपने दोस्त बनाते हैं, किन देशों को हम जो है उसको अपना पार्टनर बनाते हैं, इस पर ये सारी चीजें कौन तय करता है? हमारी विदेश नीति तय करती है। चलिए भाई, यहां तक बात हो गई। लेकिन ये विदेश नीति मैं शुरुआत में क्यों पढ़ा रहा हूं, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। आप जरा इसको समझो, जरा ध्यान से जो समझाने जा रहा हूं उसको समझ लो। क्या होगा, ये रहा यूएस अमेरिका, ये रहा रशिया, ये रहा European Union, China bloc, Pakistan, आप जरा समझना, और अफगानिस्तान मान लो, और ये रहा इंडिया। अब जरा ध्यान से इसको समझना कि क्या मजा है इसमें। ज्यादातर मामलों में यूएस और रशिया एक दूसरे के खिलाफ हैं, ठीक है, एक दूसरे को पसंद नहीं करते शुरुआत से, क्योंकि ये सोवियत रूस हुआ करता था, जो साम्यवाद, जो समाजवाद, ये पूंजीवाद का गढ़ था। तो बहुत लंबे समय तक दोनों ने शीत युद्ध की लड़ाई लड़ी और ये दोनों किसी भी रूप में एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं। इंडिया यूएस के साथ भी अपनी दोस्ती कर रहा है, रशिया के साथ भी दोस्ती कर रहा है। आज अगर आज आपने देखा होगा तो कल एक खबर आई थी कि प्रीडेटर ड्रोन हम खरीद रहे हैं अमेरिका से, और आज प्रधानमंत्री ने बात की पुतिन से और बताया कि दोनों जो है यूक्रेन वॉर को भारत जो है वो बातचीत से खत्म करा सकता है। और रशिया ने भी स्टेटमेंट दिया कि भारत जो है वो रूस का एक बहुत ही भरोसेमंद जो है वो साझीदार। अजीब बात है, एक दूसरे के दुश्मन है, भारत उनसे दोस्ती कर रहा है, ठीक है। चाइना पाकिस्तान को गोद ले चुका है क्योंकि CPEC China Pakistan economic corridor इसके यहां से जा रहा है और पाकिस्तान के वो रिसोर्सेस का इस्तेमाल कर रहा है। पाकिस्तान को चाइना की जरूरत है क्योंकि पाकिस्तान बैंकरप्ट हो चुका है, इसके पास कुछ नहीं बचा और उसने बहुत लंबे समय तक जो है वो क्या किया है, भारत के खिलाफ पॉलिसी का इस्तेमाल किया, अपने सारे रिसोर्सेस का इस्तेमाल कर लिया। इन दोनों की दुश्मनी भारत से है। बड़ी मजेदार बात देखो, कॉम्प्लेक्स देखते जाओ, इन दोनों की दुश्मनी भारत से है। अच्छा, चाइना की इकोनॉमी डाउन होती चली जा रही है, तो जब किसी राष्ट्र की बड़ी आबादी वाले राष्ट्र की इकोनॉमी डाउन होती है और राष्ट्र अगर बड़ा है तो वो अपने लोगों का ध्यान हटाने के लिए अपने पड़ोसी के साथ वॉर खेलना शुरू कर देता है, ताकि लोग उत्तेजित हो जाए और ध्यान ना रहे कि अंदर क्या गड़बड़ हो रही है। तो इसीलिए वो भारत के साथ अपनी तनातनी दिखा रहा है। पाकिस्तान परंपरागत दुश्मन है भारत का, इंडिया का, और चाइना और ये दोनों मिलकर भारत के खिलाफ एक जो है वो बड़ा एक ग्रुप बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वॉर खेलने की कोशिश कर रहे हैं। यूएस के साथ चाइना का ट्रेड वॉर रहा है, क्योंकि यूएस को पता चल रहा है कि चाइना को हटा के ही जो है मार्केट की मोनोपोली क्रिएट की जा सकती है। इंडिया रशिया बहुत प्राचीन समय से जो साझेदार हैं, लेकिन रशिया जो है वो पाकिस्तान और चाइना को अपना ऑयल और गैस बेच रहा है। हद तेरे की। यूरोपियन यूनियन जो कि रशिया के खिलाफ है, जो भारत के ऊपर दबाव बना रहा है, वो यूएस के साथ है। मजेदार बात है, इन सभी को अफगानिस्तान चाहिए, सभी के लिए अफगानिस्तान इंपॉर्टेंट है। यूएस आके अपनी ऐसी तैसी करा चुका है, रशिया करा चुका है, पाकिस्तान ने इसको आतंकवाद के लिए इस्तेमाल किया, चाइना भी किसी ना किसी रूप में इसका इस्तेमाल कर रहा है। भारत चाहता है अफगानिस्तान जो है वो शांत बना रहे, और अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान को इनसे किसी से मतलब नहीं है, उसको शरिया चाहिए कि हमें इस्लामिक कानूनों से चलने दो। तो ये सबको अफगानिस्तान चाहिए और अफगानिस्तान को कोई नहीं चाहिए। तो ये देखो, ये, ये वर्ड है, इसमें कौन किसका दुश्मन है। चाइना भारत के साथ दुश्मनी निभा रहा है, लेकिन भारत सबसे ज्यादा सामान चाइना से मंगा रहा है। धत्तेरे की। बॉर्डर डिस्प्यूट है, इकोनॉमिक दोस्ती है। बॉर्डर का डिस्प्यूट है, इकोनॉमिक्स में दोस्ती है। अमेरिका भारत पे सैंक्शन लगाता रहता है। अभी देखो ओबामा ने कितना बड़ा स्टेटमेंट दे दिया, भारत के ऊपर लगातार सैंक्शन लगाता रहेगा, ऐसी कर देंगे तैसी कर देंगे, ठीक है, ऐसा ऐसा, कभी धार्मिक सहिष्णुता पे बात करेगा, लेकिन, लेकिन उसी को अपना साझेदार बता रहा है। तो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है यूपीएस, बहुत कॉम्प्लेक्स है आईआर। अब इसको ऐसे समझ लो, जैसे क्या हुआ, एक पिक्चर अभी लॉन्च हुई, आदि पुरुष, नाम तो सुना ही होगा। तो इसके जो डायरेक्टर साहब थे वो विदेशी में रामायण पढ़ के आए। इसके जो डायरेक्टर साहब थे वो ऐसे समझो आईआर कैसे काम करता है। तो इसके डायरेक्टर साहब जो है स्क्रिप्ट राइटर से बोले ही आओ, बोले हाँ बताओ, बोले we want to make Ramayana, ठीक है रामायणा बनाएंगे हम लोग, तो तुम स्क्रिप्ट सुनाओ। तो स्क्रिप्ट सुनाने लगे तो डायरेक्टर साहब जो थे आदि पुरुष के, वो क्वेश्चन पूछने लगे, बोले ये बताओ ये रावण ने द्रौपदी का अपहरण काहे किया? तो स्क्रिप्ट राइटर बोला नहीं नहीं वो द्रौपदी नहीं, द्रौपदी तो महाभारत में थी। तो बोले द्रौपदी महाभारत में थी तो भगवान राम शूर्पणखा के लिए लड़ने क्यों गए थे? तो बोले नहीं शूर्पणखा के लिए नहीं, वो माता सीता के लिए लड़ने गए थे। तो बोले माता सीता कौरवों की सभा में क्या कर रही थी? बोले अरे भाई वो कौरवों की सभा में नहीं थी, वहां द्रौपदी थी।
तो बोले फिर ये बताओ अर्जुन ने रावण को क्यों मारा? बोला अरे भैया तुम रामायण बनाने जा रहे हो, तुम करने क्या जा रहे हो, तुम्हारी रामायण बनने के बाद महाभारत ही होगा। तो ये हालत जो होती है वो आईआर के स्टूडेंट की होती है। क्यों? बिल्कुल ऐसे ही हालत हो जाती है। वो इतना कॉम्प्लेक्स है, इसमें बताओ इस वेब में कौन किसका दोस्त और कौन कौन इसका दुश्मन है, कुछ भी पता नहीं चल रहा है। यूरोपियन यूनियन भारत से चाहता है कि एनवायरमेंट के केसेस में मदद मिले और मार्केट खुले, लेकिन यूरोपियन यूनियन भारत के ऊपर सैंक्शंस भी लगाता है, उसको चाहता है कि हमारी तरफ से चले, व्हाइट मैन्स बर्डन है, तो एक तरफ दोस्ती एक तरफ दुश्मनी। तो ये बहुत कॉम्प्लेक्स सा जो है वो आपको दिखाई पड़ रहा है। सो आईआर की स्थिति जो होती है वो बिल्कुल ऐसे ही होती है। आईआर को पचाने में बहुत टाइम लगता है। इंटरनेशनल रिलेशनशिप, विदेश नीति को समझना बहुत चैलेंजिंग पार्ट हो जाता है, बहुत मुश्किल पार्ट हो जाता है। इसीलिए ये चैलेंज को समझते, एक तो पहली बात ये प्रीलिम्स के डायरेक्टली करिकुलम में नहीं है, और क्वेश्चन अच्छे खासे आ रहे हैं प्रीलिम्स में और ट्विस्टेड आ रहे हैं। तो दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट आपके लिए रहेगी। एक जो पीवाईक्यूज, अगर आप एग्री करते हैं तो पीवाईक्यू यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस, एक हफ्ते तक ये आपको बहुत इंसाइट देगा कि किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आपने बताइए पीवाईक्यूज प्रैक्टिस कर ली या नहीं कर ली? मैं प्रैक्टिस कराना शुरू करता हूं, ठीक है। अगर आपने पीवाईक्यूज प्रैक्टिस कर ली है तो नंबर वन। और दूसरी चीज होती है, हम शुरू करेंगे एस जयशंकर की किताब पांच तारीख से, ठीक है। और एस जयशंकर साहब की किताब, उससे पहले मैं क्वेश्चंस कराऊंगा आपको। और ये बुक जो है वो आपको एक बहुत पावरफुल इंसाइट देने जा रही है, बहुत पावरफुल इंसाइट देने जा रही है। मजा आएगा आपको इसके साथ पढ़ने में। इसके आठ डायमेंशन हैं, आठ चैप्टर्स हैं। और एस जयशंकर साहब एक बहुत फ्लैम्बॉयंट हैं, बहुत ही जबरदस्त राइटर हैं। तो जो लोग जुड़ना भी चाहते हैं, ये छह सौ रुपए की किताब है खरीदने खरीदने में, तो वन नाइनटी नाइन रुपीज में। बाकी ये कॉन्सेप्टर का हिस्सा रहेगा, हम लोग यहाँ पढ़ेंगे, मजा आएगा। अभी जो नया बैच शुरू हुआ है तो यहां भी हम उसको देखेंगे, मेरे साथ कहानियों के रूप में हम पढ़ेंगे और कहानियों के रूप में हम इसको बहुत अच्छे से समझ पाएंगे, बहुत अच्छे से इसको जो है एग्जीक्यूट कर पाएंगे। सो मजा आने वाला है आप लोगों।